हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। देखिए आज हम बनाते हैं chickenshimlamirchrecipetastymajedar recipebahutaasanaureasytarikaplease। तो देखिए ये हमने सभी चीज़ ले ली हैं और देखिए ये हमने कुकर ले लिया है, इसमें हमने प्याज ऐड कर दी है। ये हमने प्याज काटी थी और इसी में ही हमने गरम मसाला भी ऐड करा है साबुत। तो देखिए गाइस, अब हमने ये चिकन डाल दिया है जो हमने ये मैरिनेट करा था, और अब हम इसे इसमें अच्छे से तलेंगे। गाइस मेरी वीडियो को फुल वॉच करना, देखना, ये रेसिपी बहुत मज़ेदार बनती है। अब हमने इसमें देखिए ये नमक ऐड कर दिया है, ये लहसुन अदरक का पेस्ट है, इसे डालकर बहुत अच्छे तरीके से तलेंगे। देखिए गाइस अब हमारा ये तल चुका है। तो अब हम इसमें देखिए मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए गाइस ये हमारे टमाटर हैं और शिमला मिर्च कटी हुई हैं, ये हमने इसमें टमाटर ऐड करे हैं। और फिर अब हम ये शिमला मिर्च डालते हैं। गाइस बहुत टेस्टी बनती है, आप भी ट्राई करें। ये दो हमने हरी मिर्च ऐड कर दी हैं इसमें, और हम इसको अब अच्छे से भूनेंगे। और अब हम इसमें हल्दी, नमक, मिर्च ये सब डालेंगे। तो देखिए गाइस ये हमने नमक ऐड करा है, ये देखिए हमारा नमक है, हल्दी है, मिर्च है। धनिया पाउडर नहीं डालते क्योंकि धनिया पाउडर से अच्छा नहीं हो पाता और मुर्गे का गोश्त इसमें भुन भी नहीं पाएगा। ये हमने इसमें दही ऐड किया है। और ये हमने देखिए ये हमने देसी घी लिया है, ये हमने देसी घी भी इसमें डाला है ताकि इसमें बहुत अच्छी खुशबू आए। और गाइस ये हमने मलाई ली है, तो हम इसमें ये मलाई भी ऐड करते हैं। देखिए ये हमारी मलाई है। अब हम इसमें थोड़े से धनिया पत्ता भी डालेंगे और इसको बहुत अच्छी तरीके से भून लिया है। उसके बाद हम फिर देखिए गाइस इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। देखिए ये हमारी कसूरी मेथी है, बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे भी, इसीलिए। और अब हमने इसमें ये चाट मसाला ऐड करा है, चिकन मसाला ऐड करा है, ये दोनों मसाले ऐड करे हैं। देखिए गाइस कितना शानदार हमारा ये बनकर रेडी हुआ।